Tailwind CSS के अंदर जो क्लासेस होती हैं वो काफ़ी हद तक कंप्लीट होती हैं, यानी कि अगर आप लोग Tailwind CSS का इस्तेमाल कर रहे हैं तो there is a high chance कि आप लोग कुछ भी करना चाहते हैं उसकी क्लास आपको मिल जाएगी। फॉर एग्जांपल मार्जिन टॉप कितनी भी बड़ी आप देना चाहते हैं आपको मार्जिन टॉप के लिए क्लास मिल जाएगी। आप लोग पैडिंग देना चाहते हैं या फिर आप लोग शेडो देना चाहते हैं या फिर मान लो आप लोग फ्लेक्स बॉक्स यूज़ करना चाहते हैं, कंटेंट को अलाइन या जस्टिफाई करना चाहते हैं, तो आप लोगों को उसकी क्लासेस मिल जाएंगी। लेकिन कभी कभी आप लोगों को कस्टम वैल्यूज़ का प्रयोग करना पड़ता है। आप लोगों को अपने मन से बनाई हुई वैल्यू, फॉर एग्जांपल 148 पिक्सल्स या 162 पिक्सल्स, इस तरह की वैल्यूज़ की मार्जिन देनी पड़ सकती है, पैडिंग देनी पड़ सकती है। हो सकता है कि आप एक पर्टिकुलर वैल्यू जो कि CSS में यूज़ कर पाते उसको Tailwind में मिस कर रहे हैं। इस तरह की चीज़ों के लिए होता है square bracket notation Tailwind CSS के अंदर। आज उसी के बारे में आप लोगों को बताऊंगा डिटेल में, और आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह से आप लोग classes on the fly generate कर सकते हैं, यानी कि आप 148 पिक्सल वाली क्लास Tailwind के प्रोडक्शन बंडल के साथ शिप कर सकते हैं ब्राउजर में। लेट्स गेट स्टार्टेड और देखते हैं कि ये चीज़ किस तरह से की जाती है। अगर मैं आप लोगों से कहूँ कि मैं यहाँ पर बनाने वाला हूँ नया फोल्डर और उसके बाद उसके अंदर जाकर मैं VS Code खोलने वाला हूँ और उसके बाद यहाँ पर मैं दोबारा से आने वाला हूँ Tailwind CSS की वेबसाइट पर गेट स्टार्टेड पर क्लिक करके, पोस्ट CSS पर क्लिक करके, ये सारे कमांड्स अगर मैं आप लोगों से कहूँ कि मैं चलाने वाला हूँ, लेकिन उससे भी पहले npm init minus y, तो आप लोग कहोगे कि यार ये बार बार क्यों करके दिखा रहे हो, ये npm init y और उसी के साथ साथ npm install minus d Tailwind CSS post CSS auto prefixer Vite लगाना भूल गया मैं, देखो इसी चक्कर में बातों बातों में। कोई बात नहीं, मैं दोबारा से लिख दूंगा वीट, और ये सारे ऑलरेडी इंस्टॉल्ड हैं तो ये स्किप करके वीट को इंस्टॉल करेगा, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर करूँगा क्या, ये सारा का सारा करने के बाद और मैं Tailwind init sorry N P X Tailwind C S S init minus P करूँगा, तो आप लोग कहोगे कि यार ये क्या बार बार करे जा रहे हो, एक ही काम को बार बार क्यों करे जा रहे हो। यार एक ही काम को बार बार इसलिए करे जा रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि ये आपके दिमाग में बैठ जाए। और अभी तो आपको बुरा लगेगा यार एक ही काम को बार बार करे जा रहे हो, लेकिन बाद में आप लोगों को बहुत फ़ायदा होने वाला है इस चीज़ का, ठीक है। विद that said मैं यहाँ पर index dot H T M L बनाऊँगा, ठीक है। और देखो कितनी जल्दी मैंने ये सारा का सारा इंस्टॉलेशन किया आप लोगों के लिए, ठीक है। और अब इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Square Bracket Notation की। क्या है Square Bracket Notation, क्यों यूज़ करें Square Bracket Notation, और Square Bracket Notation use करने के फ़ायदे क्या हैं, utility classes के आगे क्यों हम कभी-कभी Square Bracket Notation use करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो मैं यहाँ पर करूँगा कि अपनी tailwind dot config dot C S S में कंटेंट में स्टार लगा दूंगा कि भाई सारी की सारी फाइल्स को मैं इंक्लूड करना चाहता हूँ। मैंने यहाँ पर जल्दी से स्क्रीन कास्ट मोड को भी ऑन कर लिया है ताकि बड़े आराम से अब मैं जो भी लिखूँ वो आप लोगों को नीचे जो भी की प्रेस करूँ वो दिखे, ठीक है। अब यहाँ पर जल्दी से क्या करेंगे, हम लोग Square Bracket Notation की डॉक्यूमेंटेशन में जाएंगे, स्क्वायर स्क्वायर स्क्वायर, ठीक है, और स्क्वायर की Square bracket Notation की डॉक्यूमेंटेशन में जाने के बाद मैं आपको बताना चाहता हूँ कि क्या करता है। पहले बहुत ही बेसिक वे में बताता हूँ क्या करता है। मैं यहाँ पर लिखूंगा div dot M X four और लिखूंगा बी जी रेड नौ सौ और टेक्स्ट वाइट। टेक्स्ट वाइट करूँगा कि बहुत ज़्यादा डार्क कर दिया है मैंने, ठीक है, जो अपना बैकग्राउंड है, तो मुझे टेक्स्ट को वाइट करना पड़ेगा। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, टेक्स्ट को वाइट करने के बाद यहाँ पर लिखूंगा लॉरेम 23, ठीक है। लॉरेम 23 क्या होता है, कुछ नहीं होता यार लॉरेम 23 सिंपल सा आ, मैं यहाँ पर टॉगल वर्ड रैप कर लेता हूँ ताकि दिखे आपको क्या लिखा हुआ है। सिंपल सा कुछ टेक्स्ट होता है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं इसको सेव करूँगा और जल्दी से लाइव सर्वर में खोल लूँगा, ओपन विद लाइव सर्वर, तो आप लोगों को कुछ इस तरह से ही दिखेगा। अब यहाँ पर Tailwind इंक्लूड हुई ही नहीं और उसका रीज़न ये है कि मैंने यहाँ पर लिंक CSS करके Tailwind को इंक्लूड करा ही नहीं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर link rel is equal to style sheet style dot C S S करूँगा, स्टाइल डॉट CSS यहाँ पर दोबारा से लिखूँगा और यहाँ पर मैं लेकर आऊँगा हमारा जो गेट स्टार्टेड के अंदर हमें एक Tailwind CSS की लेयर्स दी जाती हैं वो कॉपी करूँगा यहाँ पर, ठीक है। और ये कॉपी करने के बाद अब ये मेरी चलने लग जाएगी। आ, नहीं चली, ऐसा क्यों हुआ, ये तो बेइज्जती करा रही है, चल क्यों नहीं रही है, सब कुछ मैंने कर लिया यहाँ पर। तो यार ना चलने की वजह ये है कि मुझे लाइव सर्वर यूज़ नहीं करना है, मुझे वीट यूज़ करना है। तो देख रहे हो आप लोग लापरवाही का नतीजा, N P M run start, ठीक है, N P M run start करूँगा, अब मेरे लोकल हाउस 3000 पे चल जाएगा ये, ठीक है। देखो ये चल गया, बढ़िया, ठीक है। तो ये हमारी Tailwind इंक्लूड हो चुकी है। अब अगले वीडियो से मैं क्या करूँगा, ये सेटअप वगैरह ज़्यादा नहीं करूँगा, मैं एक टेम्पलेट बना लूँगा सेटअप की और उसके अंदर चेंजेस करता जाऊँगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पर क्या करूँगा मैं, लॉरम ये जो लिखा हुआ है इसको एज अ टेम्पलेट यूज़ करूँगा। तो एक काम और करूँगा मैं यहाँ पर, और इसका नाम रख दूंगा मैं टेम्पलेट, ठीक है। इसको मैं कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, मुझे पता है नोड मॉड्यूल्स को मुझे नहीं करना चाहिए कॉपी पेस्ट, इसलिए मैं नोड मॉड्यूल्स को डिलीट कर दूंगा, एन पी एम इंस्टॉल कर लूँगा बाद में। अभी के लिए मैं क्या करूँगा, थोड़ा सा वेट करूँगा यार, इसको कॉपी हो जाने देते हैं और इसको रिनेम करके यहाँ से नोड मॉड्यूल्स को उड़ाऊँगा यार, नोड मॉड्यूल्स को उड़ाऊँगा और इस, इसका नाम मैं रखूँगा टेम्पलेट, ठीक है। इसका नाम रखूँगा टेम्पलेट, क्योंकि मैं आने वाले वीडियोज़ में इसको यूज़ करना चाहता हूँ। और अभी सिक्स वीडियो में तो हमने सेटअप कर ही लिया है। तो अब मैं यहाँ पर जल्दी से बात करना चाहूँगा कि किस तरह से Square Bracket Notation का इस्तेमाल करना है। Square Bracket Notation का इस्तेमाल करने के लिए आप लोग सिंपली कुछ इस तरह से लिख सकते हो। मान लो मैं एम वाई में 67 पिक्सल्स की मार्जिन देना चाहता हूँ, तो आप एम वाई लिखकर डैश लिखकर कितनी मार्जिन देना चाहते हैं वो वैल्यू लिख सकते हैं। आप यहाँ पर माउस लेकर जाएंगे तो देखो ऊपर यहाँ पर इसने बता दिया है कि कौन सी CSS ऐड कर रहा है ये। Margin top 67 pixel, margin bottom 67 pixel. तो अगर मैं अपने यहाँ पर कंटेंट में आ जाऊँ तो देखो ऊपर नीचे इसने ये वैल्यू ऐड कर दिया है। Tailwind की utility classes का इस्तेमाल करके आप स्पेसिफिक वैल्यूज़ की ही मार्जिन वगैरह लगा सकते हो, लेकिन ये तरीका इस्तेमाल करने के बाद आप लोग कोई भी आर्बिट्ररी वैल्यू की मार्जिन या फिर बॉर्डर या फिर और भी बहुत सारी चीज़ें जैसे कि विड्थ, हाइट, वो चीज़ें सेट कर सकते हो। तो इतना सिंपल था Square Bracket Notation. अब यहाँ पर हम लोग करेंगे क्या, इसकी डॉक्यूमेंटेशन में आएंगे और यहाँ पर एक दो चीज़ें आप लोगों को बताना चाहूँगा। सबसे पहले तो ये कि अगर मान लो कि आप लोग इसको कुछ इस तरह से यूज़ कर रहे हो, मार्जिन वाई 67 पिक्सल, मान लो आप करना चाहते हो 67 रैम, तो आप क्या करोगे, 67 रैम बहुत हो गया, मैं थ्री रैम करता हूँ, मान लो आप थ्री रैम करना चाहते हो तो आप यहाँ पर कुछ इस तरह से कर सकते हो, ठीक है। तो मार्जिन थ्री रैम हो गया, ठीक है। और let us say for some weird reason मैं थर्टी नाइन रैम की मार्जिन देना चाहता हूँ, तो ये देखो ये थर्टी नाइन रैम की भी मैं दे पा रहा हूँ, ठीक है। तो ये भी मैं कर पा रहा हूँ। तो यहाँ पर आप लोग कोई भी यूनिट में वैल्यूज़ को डाल सकते हो, कोई भी यहाँ पर दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर मैं Square Bracket Notation अगर लिखूंगा तो यहाँ पर ये पेज खुलकर आ गया है। अब यहाँ पर अगर मैं डॉक्यूमेंटेशन को देखूंगा तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स मुझे देखने को मिलेंगे Square Bracket Notation के। आप लोग देखो बिफोर के साथ मैं इसको इस्तेमाल कर सकता हूँ, मैं इसको बिफोर कंटेंट के साथ इस्तेमाल कर सकता हूँ, यानी कि मैं कंटेंट डाल सकता हूँ, यानी कि ये वाली जो सी एस एस होती है हमारी कंटेंट, और इसके बाद इसके अंदर की जो वैल्यू है उसको मैं सेट कर सकता हूँ। फिर इसके बाद यहाँ पर बहुत सारी स्टेट्स वगैरह की बात हो रही है। स्टेट्स वगैरह मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा बहुत जल्दी, लेकिन यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि किस तरह से आप लोग सारी की सारी क्लासेस यूज़ कर सकते हो डायनामिकली। तो कभी भी हमको डायनामिकली कोई भी वैल्यू यूज़ करनी है तो हम इस तरह से करेंगे। क्या ये चीज़ विड्थ में यूज़ की जा सकती है? मान लो मैं अगर इसको थर्टी वी डब्ल्यू कर दूँ विड्थ को, तो मैं क्या ये यूज़ कर सकता हूँ? The answer is definitely yes, आप लोग यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं जब भी Square ब्रैकेट का यूज़ करूँगा तो यहाँ पर मैं डायनामिकली वैल्यूज़ को यूज़ करना चाहता हूँ। क्या आपको हमेशा इसको इस्तेमाल करना चाहिए? द आंसर इज़ नो, क्योंकि हम मिनिमाइज़ करना चाहते हैं अपनी प्रोडक्शन बंडल को, हम चाहते हैं कि कम से कम सी एस एस हम शिप करें। मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ यहाँ पर, अगर मैं इस पर राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट करूँ और यहाँ पर मैं आ जाऊँ एलिमेंट्स पे, मैं इसको यहाँ पर इंस्पेक्ट करता हूँ और ये जो डब्ल्यू थर्टी वी डब्ल्यू लिखा हुआ है मैंने, ये styles dot C S S में यानी कि as a part of my production bundle add होकर आ गई है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो जितनी मैं क्लासेस यूज़ करूँगा वो मेरे प्रोडक्शन बंडल में ऐड होकर शिप हो जाएंगी। सो आई होप कि आप लोग को मज़ा आया ये जानकर कि किस तरह से Square Bracket Notation को यूज़ किया जाता है। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस। Tailwind CSS की जो Playlist है उसको ज़रूर से एक्सेस कर लेना and I will see you next time.